हेलो डियर स्टूडेंट्स, आप लोग Central Difference इंटरपोलेशन फॉर्मूला पढ़ चुके हैं तथा Central Difference Operator भी कर चुके हैं। इन्हीं पर आधारित कुछ और क्वेश्चंस करने जा रहे हैं। तो देखिए, पहला क्वेश्चन है, if third difference are constant prove that, यदि तीसरे अंतर अचर हैं तो सिद्ध कीजिए। तो डियर स्टूडेंट्स, आप जानते हो कि यदि थर्ड डिफरेंस कांस्टेंट है तो फोर्थ डिफरेंस, फिफ्थ डिफरेंस और आगे के जितने भी डिफरेंसेज होंगे उनके मान जीरो होंगे। तो थर्ड डिफरेंस कांस्टेंट है तो थर्ड डिफरेंस के आगे के जो डिफरेंसेज होंगे वो शून्य होंगे। तो आपको सिद्ध करना है y x plus half equals to half y x plus y x plus one minus one upon sixteen into delta two y x minus one plus delta two y x. तो आपको ये प्रूव करना है। तो dear students, Bessel's interpolation formula अपन पढ़ चुके हैं। तो बेसल्स इंटरपोलेशन फॉर्मूले से अपन जानते हैं कि y u equals to half y zero plus y one plus u minus half del y zero plus u u minus one upon factorial two delta two y minus one plus delta two y zero upon two plus यही आता है आपका यू यू माइनस वन, ये जो है यू माइनस हाफ से और मल्टीप्लाई हो जाता है upon factorial three delta three y minus one and so on. तो dear student, third difference constant है, ये डिफरेंस कांस्टेंट है, तो आगे के सभी मान जीरो हो जाएंगे। ये जितने भी मान होंगे आगे के सब क्या होंगे, जीरो होंगे, क्योंकि तीसरा अंतर जो है अचर है, इसलिए चौथा पांचवा सभी अंतर के मान जो है शून्य होंगे। ठीक है डियर स्टूडेंट, अब हम क्या कर रहे हैं, इसमें जो है u इक्वल्स टू हाफ रख रहे हैं, put u equals to half in equation first. तो u इक्वल्स टू हाफ रख रहे हैं, आप देख रहे हैं यहां पर डेल की टर्म नहीं है, डेल्टा टू आ रहा है। ठीक है, तो u इक्वल्स टू हाफ रख देंगे तो ये मान जीरो हो जाएगा। U इक्वल्स टू हाफ रखने से ये भी जीरो हो जाएगा, यानी कि फर्स्ट डिफरेंस और थर्ड डिफरेंस के मान जीरो हो जाएंगे और फोर्थ फिफ्थ डिफरेंस वैसे ही जीरो है। ठीक है डियर स्टूडेंट, तो इसको देखते हुए हमने बेसल इंटरपोलेशन फॉर्मूला काम में लिया है और इस बेसल इंटरपोलेशन फॉर्मूले में u equals to half put कर देंगे तो देखिए क्या प्राप्त होगा, y half equals to half y zero plus y one, ये मान जीरो हो गया, ये भी जीरो हो गया, इससे निकालते हैं half, half minus one upon factorial two और ये वैल्यू आ जाएगी। ठीक है, तो इसमें आपने मान रख दिया, ये प्राप्त हो जाएगा। इसको यदि अपन हल कर लें, one upon two into one upon two, one upon four upon two, one upon eight, तो वन अपॉन एट को वन अपॉन टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये वन अपॉन सिक्सटीन माइनस का आ गया। ठीक है डियर स्टूडेंट, ये एज इट इज आ जाएगा, तो हमें ये स्टेप प्राप्त हो जाएगा। अब अपन को लाना क्या है, वाई एक्स प्लस हाफ आ रहा है, तो वाई हाफ तो आ गया। अब अपन क्या करेंगे, जो मूल बिंदु जीरो होता है, मैं इसको जीरो प्लस हाफ लिख सकता हूं। मूल बिंदु जीरो को एक्स पर स्थानांतरित करेंगे, तो shifting the origin from zero to x, तो जीरो को यदि एक्स पर ट्रांसफर करेंगे तो ये वैल्यू क्या हो जाएगी, इसमें सभी में जितने भी सबस्क्रिप्ट हैं, ये, ये जो सबस्क्रिप्ट हैं इनको जो है इसमें एक्स प्लस कर देंगे, क्योंकि मूल बिंदु को कहां ट्रांसफर कर रहे हैं, एक्स पर। ठीक है, ये चेंज ऑफ एक्सिस से आपको पता होगा, ये आपने कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में पढ़ा होगा, चेंज ऑफ एक्सिस वाले चैप्टर में यदि मूल बिंदु को एक्स पर स्थानांतरित करेंगे तो इस सभी में एक्स प्लस कर देंगे। तो ये जो सबस्क्रिप्ट है इसमें एक्स प्लस कर दिया, half as it is, zero में प्लस एक्स करेंगे तो y x, y one plus x. ठीक है dear student, delta two y minus one plus x, और इसमें भी एक्स प्लस कर देंगे तो हमें ये प्राप्त हो जाएगा, और यही हमें सिद्ध करना था। तो ये क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप अच्छी तरह से करिए। और जो है प्रॉब्लम देखिए, अब अपन सिद्ध करेंगे, prove that delta हा f x upon g x equals to mu g x into delta f x minus mu f x into delta g x upon g x minus h upon two into g x plus h upon two. Mu जो है आपको पता है ये एवरेज Difference Operator कहलाता है। डेल्टा क्या कहलाता है, ये Central Difference Operator है। म्यू भी हमारा Central Difference Operator है, लेकिन इसको कहते हैं एवरेज Central Difference Operator. ठीक है डियर स्टूडेंट, म्यू का मान और डेल्टा का मान अपन पूर्व में पढ़ चुके हैं। Delta equals to E half minus E minus half होता है, और एवरेज Central Difference Operator का मान mu equals to half E half plus E minus half होता है। डेल्टा जो ऑपरेटर है इसमें माइनस आता है, म्यू वाले में ये प्लस आएगा, और क्योंकि ये एवरेज डिफरेंस ऑपरेटर है तो अपॉन टू, दोनों को जोड़ करके टू से डिवाइड कर देंगे। तो म्यू का मान पता है, डेल्टा का मान पता है, तो अब ये रिजल्ट अपन सिद्ध कर देंगे। हम क्या करेंगे, मैं आर एच एस लूंगा, राइट हैंड साइड। तो राइट हैंड साइड लेकर के म्यू जी एक्स का मान मैं निकाल सकता हूं यहां से, म्यू ऑपरेटर मेरे को पता है, इससे म्यू जी एक्स निकल जाएगा। म्यू जी एक्स की वैल्यू क्या होगी, half g x plus h upon two plus g x minus h upon two. ये आप पहले पढ़ चुके हैं। ऐसी डेल्टा एफ एक्स का मान यहां से निकाल देंगे, f x plus h upon two minus f x minus, तो म्यू जी एक्स का मान रख देना, डेल्टा एफ एक्स का रख देना। इसी तरह से म्यू एफ एक्स की वैल्यू पुट कर दें, डेल्टा जी एक्स, इसको मल्टीप्लाई करें, ये मल्टीप्लाई करें और इसको हल कर लें। हल करने पर देखते हैं क्या मान प्राप्त होता है, उससे एल एच एस सिद्ध हो जाएगा। तो डियर स्टूडेंट समझ गए होंगे आप। अपन क्या करेंगे, म्यू जी एक्स का, डेल्टा एफ एक्स का, mu f x, delta g x की वैल्यू पुट करेंगे यहां पे और उसको मल्टीप्लाई करना है, ये मल्टीप्लाई करना है, ये मल्टीप्लाई, और उसको हल करना है। ये हमारा तरीका रहेगा। तो देखिए, या म्यू और डेल्टा ऑपरेटर के मान रख दिए गए हैं। तो ये हो गया हमारा हाफ म्यू जी एक्स का मान half E plus e raise to the power half plus e raise to the power minus half into g x, ये जी एक्स रख दिया गया है। ऐसे डेल्टा ऑपरेटर का मान रख दिया इंटू एफ एक्स, तो म्यू डेल्टा ऑपरेटर के मान रख दिए। अब डियर स्टूडेंट इसकी वैल्यू ज्ञात करेंगे, तो ये वैल्यू क्या होगी, g x plus h upon two, g x plus h upon two, फिर plus g x minus h upon two. ठीक है डियर स्टूडेंट्स, इसी तरह से इसकी वैल्यू निकालेंगे डेल्टा एफ एक्स की, ये आपको पता है f x plus h upon two minus f x minus h upon two. तो इस तरह से ये वैल्यूज रख लें। अब आपको क्या करना है, इस ब्रैकेट को इससे मल्टीप्लाई करना है, ये आपको मल्टीप्लाई करना है। कुछ टर्म्स आपकी सिंप्लीफाई करेंगे, कैंसिल हो जाएगी, तो आप इसको मल्टीप्लाई कर लें। मैंने आपको मल्टीप्लिकेशन करके दिखा रखा है, तो इसको जो है गुणा कर लें। गुणा करने के बाद में ये वाली जो टर्म है f x plus h upon two g x plus h upon two, ये प्लस की है और ये वाला आपका माइनस है, f x plus h upon two g x plus h upon two, ये वैल्यू इससे कैंसिल हो जाएगी और ये वाली वैल्यू इससे कैंसिल हो गई। ठीक है डियर स्टूडेंट, तो ये जो डबल वाली है ये वाला कैंसिल हो गया, ये इससे कैंसिल हो गया। अब हमारा क्या बचेगा, f x plus h upon two g x minus h upon two. ठीक है डियर स्टूडेंट, और यही वैल्यू यहां पर भी आ रही है, f x plus h upon two, ये प्लस का है और जी वाला जो है माइनस का है, तो ये डबल हो जाएगा।
इसी तरह से ये वैल्यू डबल होगी तो ये डबल ये डबल, टू कॉमन आ गया, टू से काट देना, तो f x plus h upon two g x minus h upon two minus f x minus h upon two g x plus h upon two divided by ये टर्म आ जाएगा। ठीक है डियर स्टूडेंट, तो आप इसको हल कर लेना। हल करने के बाद में ये स्टेप आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, इनको अलग-अलग लिख लेना, this term upon this term. ठीक है, जब इसको इससे डिवाइड करेंगे, इसको इससे डिवाइड करेंगे, तो इसको इससे डिवाइड करेंगे तो क्या होगा, g x minus h upon two cut जाएगा, f x plus h upon two और g x plus h upon two, फिर माइनस अलग अलग कर लेना। इसके बाद में ये g x plus h upon two इससे कट जाएगा, तो आपका ये बचेगा माइनस में। ठीक है डियर स्टूडेंट, इसको ई ऑपरेटर में क्या लिखा जा सकता है? ई ऑपरेटर आप पढ़ चुके हैं पहले, शिफ्ट ऑपरेटर कहते हैं। तो यहां देखें एच अपॉन टू है, एच का कोफिशिएंट कितना है वन अपॉन टू, तो ई की पावर हाफ आएगा, इसमें भी प्लस एच अपॉन टू है, तो इन दोनों को मिला करके मैं ये लिख सकता हूं e raise to the power half into f x upon g x. तो ई ऑपरेटर में इसको ये लिखा जा सकता है। फिर माइनस माइनस, इसमें एच का कोफिशिएंट क्या है माइनस वन अपॉन टू, तो e raise to the power minus one upon two into f x upon g x. तो डियर स्टूडेंट्स आप देख रहे हैं f x upon g x, f x upon g x common आ जाएगा, e raise to the power half minus e raise to the power minus half. और डियर स्टूडेंट ये आप जानते हो किसकी वैल्यू होती है, ये डेल्टा ऑपरेटर की होती है, ये Central Difference Operator का मान है, तो इसको डेल्टा से डिनोट कर सकते हैं f x upon g x equal to left hand side. यही अपन को प्रूव करना था। ठीक है डियर स्टूडेंट, तो आपने ये डेल्टा ऑपरेटर की जो है प्रॉपर्टी पढ़ी है। ये तो था डिवाइड का। इसी तरह से आप मल्टीप्लिकेशन की भी प्रॉपर्टी बना सकते हैं। मल्टीप्लाई में delta f x into g x का मान क्या होगा, ये भी वैल्यू अपन निकाल सकते हैं इसी प्रकार से। तो आपको ये सिद्ध करना है, prove that delta of f x into g x, ये मल्टीप्लिकेशन की है, पहले वाली जो प्रॉपर्टी थी वो डिवाइड की थी, इक्वल्स टू क्या होता है mu f x into delta g x. एक के साथ म्यू आएगा, दूसरे के साथ डेल्टा आएगा। फंक्शन एक के साथ एफ एक्स, दूसरे के साथ जी एक्स, अगले वाले में चेंज हो जाएगा। म्यू एफ एक्स है, इधर म्यू जी एक्स, इंटू यहाँ डेल्टा जी एक्स है तो इधर डेल्टा एफ़ एक्स, तो ये इसके बराबर सिद्ध करना है। तो ठीक इसी प्रकार से आप इसको भी सिद्ध कर लेंगे। आप राइट हैंड साइड ले लेना, R H S, mu F X की वैल्यू पुट कर देना, डेल्टा जी एक्स की वैल्यू पुट कर दें, म्यू जी एक्स का मान क्या होता है वो रख दें और डेल्टा एफ़ एक्स, इसको मल्टीप्लाई कर लेना, इसको मल्टीप्लाई कर लेना, कुछ टर्म कट जाएँगे तो आप इसमें वैल्यूज पुट कर लेना। वैल्यूज पुट करने के बाद में इसको मल्टीप्लाई करेंगे, मल्टीप्लिकेशन ये आ जाएगा हमारा। तो इसमें आप देख रहे हैं ये वाली जो टर्म है इस टर्म से कैंसिल हो जाएगी। ये वाली जो टर्म है F X minus H upon two G X plus H upon two, ये प्लस का है, ये वाली टर्म, ये टर्म इससे कैंसिल हो जाएगी और ये वाली जो टर्म है वो इससे कैंसिल हो रही है। ठीक है डियर स्टूडेंट, अब आप देख रहे हैं F X plus H upon two G X plus H upon two, ये वाली टर्म और ये वाली टर्म दोनों प्लस हो जाएँगे, डबल हो जाएगा। इसी तरह से ये वाली टर्म और ये वाली टर्म सेम है तो ये डबल हो जाएगा, टू कॉमन ले लेना, टू कैंसिल हो जाएगा, तो ये बचेगा F X plus H upon two G X plus H upon two minus F X minus H upon two into G X minus H upon two. तो डियर स्टूडेंट, इसको ई ऑपरेटर में ये लिखा जा सकता है E raise to the power half F X into G X. तो एच का कोफिशिएंट क्या है वन अपॉन टू, तो वो ई की पावर में चली जाएगी। शिफ्ट ऑपरेटर आपको पढ़ा पता है, शिफ्ट ऑपरेटर का मान अपन जानते हैं, E raise to the power N F X is equal to F X plus N H होता है, इसकी वैल्यू ये होती है। ठीक है dear student, E raise to the power जो एन है तो एन एच एक्स में जोड़ दिया गया है यदि इंटरवल एच है तो। एच का मान वन होगा तो एक्स प्लस एन हो जाएगा। तो एच का जो भी गुणांक होता है वो पावर में चला जाता है। तो यहाँ देख रहे हैं एच का गुणांक एक बटा दो है तो ई की पावर एक बटा दो। यहाँ पर एच के कोफिशिएंट माइनस एक बटा दो है तो ई की पावर माइनस एक बटा दो। F X G X, F X G X common ले लेना, E half minus E minus half. और डियर स्टूडेंट्स, ये जो है हमारा डेल्टा ऑपरेटर होता है, तो delta of F X into G X equals to left hand side. आपको यही प्रूव करना था। ठीक है डियर स्टूडेंट, थैंक यू.